नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है यूट्यूब चैनल पर। होली से पहले राशन कार्ड धारकों की हुई मौज, मिलेगा ज़्यादा अनाज, सरकार ने जारी किए निर्देश। राशन कार्ड धारकों के लिए बड़ी खुशखबरी आ गई है। अगले महीने यानी मार्च से सरकार की तरफ से एक्स्ट्रा राशन मिलेगा, इसके बारे में जानकारी दी गई है। केंद्र और राज्य सरकार की तरफ से गरीबों और ज़रूरतमंद लोगों को फ्री राशन दिया जाता है। सरकार ने कोरोना काल में यह सुविधा शुरू की थी, इसको कई बार बढ़ाया जा चुका है। अगले महीने होली है और इससे पहले सरकार ने ज़्यादा राशन देने का फैसला लिया है। तो आइए आपको बताते हैं कि किन लोगों को ज़्यादा राशन का फ़ायदा मिलेगा। आपको बता दें कि राज्य सरकार की तरफ से कई स्कीमें चलाई जा रही हैं, जिसके तहत राज्य के कई लोगों को फ़ायदे मिल रहे हैं। इसी कड़ी में अब हिमाचल प्रदेश सरकार ने राशन कार्ड धारकों को एक किलो ज़्यादा चावल देने का फैसला लिया। हिमाचल सरकार ने प्रदेश के APL राशन कार्ड धारकों के लिए यह फैसला लिया है। अब से हिमाचल में रहने वाले APL राशन कार्ड धारकों को एक किलो चावल ज़्यादा मिलेगा। बता दें कि यह फ़ायदा एक मार्च 2023 से मिलेगा। इस समय APL कार्ड धारकों को सात किलो चावल मिलता है। अगले महीने से इन लोगों को आठ किलो चावल का फ़ायदा मिलेगा। ऐसे में प्रदेश के सरकारी डिपो में रहने वाले चावल के लिए प्रदेश के 12 लाख से ज़्यादा उपभोक्ताओं को प्रति किलो दस रुपये देने होते हैं। राज्य में सरकारी राशन का फ़ायदा देने वाले उपभोक्ताओं को दो कैटेगरी में बांटा गया है। इसमें पहली कैटेगरी वाले APL कार्ड धारक आते हैं, वहीं दूसरी कैटेगरी में BPL कार्ड धारक आते हैं। आपको बता दें कि APL और BPL दोनों ही कैटेगरी के कार्ड धारकों को मिलने वाले राशन की मात्रा में भी अंतर होता है। जिनके पास BPL कार्ड है उन्हें APL कार्ड धारकों के मुकाबले सस्ती दरों पर राशन उपलब्ध होता है। प्रदेश में BPL कार्ड धारकों को गेहूं, दाल, तेल, चीनी, नमक और चावल आदि खाने की चीज़ें सस्ती रेट पर दी जाती हैं। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इसी तरह की और भी न्यूज़ सुनना पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके राज्य में आप लोगों को ये सुविधाएँ मिल रही हैं कि नहीं। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।